So hello everyone and welcome to your beautiful channel Vedantu NCERT solution class 11th and 12th। इस चैनल पे आप लोग को हर एक सब्जेक्ट के हर एक क्वेश्चन के डिटेल्ड NCERT सॉल्यूशन मिलने वाले हैं। जैसे कि जो आज हम लोग कर रहे हैं अपना exercise 1.1 1.4 question number 1 class 11 set chapter का है। क्या है question? Find the union of each of the following. बच्चों यूनियन क्या होता है आप लोग को पता होगा, यू इसका रिप्रेजेंटेशन होता है। यूनियन में चीजों को जोड़ देना। आप लोगों ने पढ़ा होगा अपने सोसाइटीज वगैरह में एक यूनियन होती है। यूनियन में सारे ग्रुप, सबको इधर उधर बंदों को इधर उधर सारे सेट्स को लेके जोड़ देना, वो अपना क्या हो गया यूनियन। सबसे पहला क्वेश्चन है अपने पास, x और y का अपने को यूनियन निकालना है, तो वो क्या हो जाएगा, x union y क्या होगा, 1 3 5 1 2 3 को एक साथ लगा देना, that's it, ठीक है। बट सेट्स क्या होता है अपना, sets is a container in which distinct item are placed, अलग अलग आइटम्स उसमें होने चाहिए, तो क्या हो जाएगा 1 2 3 5, ये हो जाएगा x union y का आंसर अपने पास। 1 है 1 है 2 है 2 है 3 है 3 है 5 है 5 है, ओके, 3 भी है इसमें 1 भी है। चलो अब आते हैं अपना सेकंड वाला। A है A E I O U, B क्या है A B C, इसका हम लोग को यूनियन निकालना है, A union B। बच्चों ध्यान से देखना, दोनों एलिमेंट्स अपने पास आने चाहिए। क्या है देखो, A है, पहले तो पहले वाले सेट के सारे एलिमेंट लिख लो, लिख लिए। अब A इसमें ऑलरेडी है, रिपीट नहीं होगा, बचा क्या B and C। Hope so तुम लोग को समझ में आ रहा होगा। Third one, x is a natural number and the multiple of 3। ध्यान से देखना, A क्या है अपने पास, x is a natural number and the multiple of 3, 3 6 9 12 dot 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 चलता चला जाएगा। B क्या है अपने पास, x is a natural number less than 6। Natural number की स्टार्टिंग 1 से होती है, 1 2 3 4 5 एंड 6। हमको इन दोनों का यूनियन निकालना। बच्चों, बच्चे इस क्वेश्चन को बहुत गलत करते हैं, क्या गलती करते हैं ध्यान से देखना, इन दोनों का यूनियन पूछा गया, यूनियन बोले तो दोनों को जोड़ के लिखना है। ए यूनियन बी क्या हो जाएगा, ध्यान से देखना, 1 2 3 4 5 6 तो ऐसे ही रहेगा, 6 के बाद अपना 9 आएगा, फिर 12 आएगा, फिर डॉट डॉट डॉट, समझ गए होगा कि 15 18 ऐसे चलता चला जाएगा। This is your answer. बच्चे इसमें क्या गलती करते हैं, इंटरसेक्शन और यूनियन में कंफ्यूज हो जाते हैं। इसको कई बारी बहुत सारे बच्चों में आंसर्स कॉपी चेक करता हूँ, बच्चों इसका आंसर पता है क्या लिखते हैं, 1 2 3 4 5 6 5 6 लिख के छोड़ देते हैं, ठीक है। But the real answer is this, 1 2 3 4 5 6 9 12 15 18 till infinity, because यहाँ पे कोई लिमिट नहीं लगी थी इस वाले में, ए वाले में। क्लियर हुआ है? चलो नेक्स्ट अपने पास फोर्थ वाला, फोर्थ क्या है देखते हैं अपन।
कॉपी चेक करो ना तो ये गलती बहुत बच्चों में निकलती है। X is a natural number 1 to 6, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। 1 में इक्वालिटी होल्ड नहीं कर रही है, इस चीज का ध्यान रखना, और 6 पे इक्वालिटी होल्ड कर रही है। तो ए क्या हो जाएगा अपने पास, 1 नहीं होगा, 2 3 4 5 एंड 6, और हमने इसे नेचुरल नंबर बोला गया था, हमने नेचुरल नंबर लिख लिया। B, x is a natural number between 6 and 10, equality दोनों में होल्ड नहीं कर रही है, तो हो जाएगा अपने पास 7 8 एंड 9। दोनों का यूनियन अगर अपने को निकालना हो, A union B is equals to 2 3 4 5 6, जो ऑलरेडी उनको लिख लेंगे, फिर भी वाले को इसके साथ में 7 8 एंड 9। देखो मैथ्स को सॉल्यूशन तुम देखने आए हो, बट डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन बहुत जरूरी है, ठीक है, क्योंकि NCERT जरूरी है। NCERT तुम्हारे बोर्ड्स एग्जाम में, आईआईटी का एग्जाम देने जाओ NCERT करके जाओगे, बेसिक्स तुम्हारे क्लियर होंगे तभी तो आगे का एग्जाम दोगे। अदर सब्जेक्ट फिजिक्स केमिस्ट्री देख लें तो नीट का प्रिपरेशन करनी हो, जेई की प्रिपरेशन करनी जरूरी है। बहुत कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स है, बहुत सारे हैं, सब में जरूरत पड़ती ही पड़ती है NCERT की, ठीक है। चलो फिफ्थ, 1 2 3 एंड 5, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ए क्या अपने पास 1 2 3 एंड बी क्या अपने पास 5। अब बच्चों देखना, हमसे कहा गया यूनियन निकालने का, तो 5 मीन्स नन, कुछ भी नहीं है, तो इसका यूनियन क्या हो जाएगा, 1 2 3 ही आएगा। तो ये था अपने पास एक्सरसाइज 1 का 1.4 क्वेश्चन नंबर 1 का डिटेल्ड NCERT एक्सप्लेनेशन। ऐसे ही और एक्सप्लेनेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चाहते व्हाट्सएप स्टेटस लगा दो इसका, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ, तब तक के लिए ध्यान रखो अपना। Bye bye, take care and good bye.